कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि नमस्कार दोस्तों रियेज के सेने केटमी में एक बार फिर से आप सबी लोगों का स्वागत है और आज जैसा कि आप देख रहे हैं वाइट बोर्ट पर टापिक जो लिखा हुआ है वो सिविल सर्वेसेज बुक्स एंड स्ट्रेटजी इस टापिक पर हम रोग चाचा करने वाले हैं बेसिकली कहा जाता है कि वो दिमान बेक्ति वही होता है जो अपने परिस्थितियों को आउसर बिबदल देता है आज कि इस परिस्थिति में इस वाकिका नहितार्थ कैसे जो का उदे होता है तो ऐसी परिस्थिति में जब कि देश के स्कूल, सिख्छन, संस्थान, कोचिंग, सारी चीजे बंद कर दी गई हैं और आप अपने घर में रह रहे हैं तो ऐसी स्थिति में आपके समक्ष जो समय है उसका सदूपयोग कीजिए और कंप्टीशन के छेतर में हैं तो आपके पास इतना समय मिल जाता है कि आप अपने इस्टिडी मटीरियल को समेट सकते हैं उसको इतना धार दे सकते हैं कि वो परिच्छा में आपको बहुत ही मजबूत योधा के रूप में उतारने में आपको सफलता दिलाता है तो ऐसी स्थिति में आज के इस लेक् स्ट्रेटेजी पर भी जो है चर्चा करेंगे तो सिविल सर्विसेश एक ऐसा एक्जाम है जो प्रिलिम्स मेंस एंट इंटर्व्यू पर आधारिट होता है एक काफी कुछ स्लेबस कबर करता है मिंस में काफी पेपर होते हैं इसी तरीके से प्री में भी कई सब्जेक्ट हो और बुक्स के गूप में हम यहां पर आठ पॉइंट को कबर करेंगे तो एक करके हम यहां पर देखते हैं राज ब्यवस्था इसको पॉलिटी कहा जाता है या इसके लिए आपको एम लक्ष्मी कांत यह नक्ष्मी कांत की भूख है इसके साथ में सुभास कस्यत इसके नोट्स और घाटना चाप्र पूबाव लोक्न यह तब यहां पर यह चार बुक्स दिखाई पड़ रही है लेकिन इसको इस रूप में देखा जा सकता है कि आपकी जो बेस बुक होगी यहां पर यह ध्यान में रखना आउसक है कि कई बार मैक जीव में कई बार विभिन प्रकार के इंट्रव्यू में लोगों के द्वारा इतनी लंगी लिस्ट बताई जाती है लेकिन उस सभी किताबों को जो है पढ़ने की ना तो जरूरत है और ना ही आपके पास समय है बेसिकली यहां पर इन चीजों को बता करके मैं व्याक्या करना चाह रहा हूं कि जो यह मलक्षवी कांत की जो बुक है यह मार्केट में पुराद विभिन प्रकार की इस्टाविक पर रिर्थीगी किताबों में अभी तक सबसे बेतर सावित हुई है विभिन पर इच्छाओं में और यह जो है आपके सम्विधारियों राज ब्योस्था की तैयारी के लिए यह एक बेसिबुक है यह तब ही कोई विभिभु का अज की देट में कमप्टीशन के फिल्ड में नहीं है जिसमें आपको सौब प्रतिसत चीजी मिल जाएंगी कुछ नहीं तो करेंट ही चीजी उसमें नहीं मिलेंगी कई डेवलप्मेंट होते रहते हैं लेकिन आपकी फिर भी जो है 80-85 प्रति के दुनिया में वह सुवास कस्व अगर पढ़ता है तो डेफिनिटीव आपकी संसेदी बेवस्ता की बारे में उसको एक ब्योहारिक दिश्टि कोंड का उद्या होता है तो यह ब्योहारिक समझ पैदा करने के लिए सुवास कस्व ले सकता है यह तब ही अगर उसकी पास सम अगर आपके पास समय है इन तीनों का जो हद्धिन कर सकते हैं और यह तो आपको फ्री में जो है इस युगेशन एक जो टेलिग्राम चैनल पर आप रिज गये सना याश एडमी चैनल पर जाकर करके उसके एड्मिन को आप मैसेश करके इसे प्राप्त कर सकते हैं तो यह तो आपको मुफ्ती मिल रही है और यह दोनों किताबें आपको उस कंडी से मिलेना जब आप नगोदी था अन्य था तो आपके बेस बुक के लिए यही इंपॉर्टेंट और जहुरी है घटना चक्र का यहां पूर्बा उलोकन इस पॉ पजली के लिए यह ज़रूरी है तो आपके लिए जो यह चारट बुक्स बताई आ रही है इस जादा आपको लेने की और देखने की कोई ज़रूरत नहीं इसमें भी आपके पास बिकल्प है कि एक या दो बुक्स इसमें आप कम कर सकते हैं यह आपकी समझ आपके तैयारी क तर तैयारी की दिशा में आपके प्रगती पर निभड़ करता है कि आपको क्या इसमें से पढ़ना है मैं सारी चीजी बता दिया हूँ अब दूसरा कि आर्थ व्यवस्था है इसको पीसे की रूप में लिख दे रहे हैं बाकि आर्थी की रूप समाजिक विकास भी लिखा रहता है तो आर्थ व्यवस्था है आर्थ व्यवस्था में रमेश सिंग की बुखन रमेश सिंग की बुखा ये टीमेश ऑब्लीदेशन की बुखा रमेश सिंग की बुखा जो आर्थ व्यवस्था पर आपके एक्जांग पॉइंट आप यूँ से बहुत ही कम्प्टेटिव तहीके से लिखी गई है प्रिलिम्स और मेंस दोनों ही द्रिश्ट पॉन से महात् इजुकेशन के नोट्स ये आप जो है देख सकते हैं ये नोट्स जो है टीम की तरफ से जो है इसको संकलित किया गया है लिखा गया है और इसमें भी एक्जांग पॉइंट आप यू से लिखा गया है और लगबंग 200 पेजेज में जो है ये पूरी अर्थ व्यवस्था के प्रद्रिस्ट को आपके सामने रखने का प्रयास करता है कम समय में सर्व भासा में लिखा गया है और उन्हीं चीज़ों को लिखा गया जिसे आपको इज्जाब में चरूलत होती है तो इन दोनों ही किताबों से आपके दोनों किताब पढ़ सकते हैं कि ये कम समय में आपक पढ़ने के लिए जो है जबूरी है और दूसरी तरफ रवेश सिंगी बुक एक व्यापक संदर्भों में है आपको ये किताब तो पढ़ना ही पढ़ना है तो आपके लिए रवेश सिंग यहां पर बेस बुक होगी इसके स्थाथ में यहां पर भी जो है मैं घटना चक्र को पूर्बा रोकन है और यह सभी टाफिक के साथ जुड़ा रहेगा क्योंकि ऐसा करके आप जो है उस विसे के बारे में बेहतर तक्ष्यात्मक समझ विक्सित करेंगे और अब तक एक्जाम में पूछे गए सवाल उसे परचित होंगे और उसकी ब्याख्या को पढ़ने से आ प्रश्नपत्र जो है संकलन किया हुआ ड्राफ्ट किया हुआ है वह कहीं से उठा लेता है तो कम-सक कर में ये जांकारी हो जाती है किきた ओं में पूरे प्रश्नपत्र के सभी सभावश को साथ में कथि माध्यम में यह इसित धिनलों को सबस्कूरिक में यह परना होगा प्राप्त हो जाएंगे अब हम भूगोल पर देखेंगे अभी तक मैंने NCRT की चर्चा नहीं किया लेकिन भूगोल एक ऐसा भी से है इसे मैं प्रश्मली पढ़ा हुआ है इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको छे से लेकर के बारा तक की किताबे आप अगर वैसे तो नौ से बारा लेकिन आप चाहें तो छे से बारा की कि बहुत ही इंट्रेस्टिंग लिगा हुआ से भी साइंटिफिक सब्जेक्ट है एक आप दो दिन में एक किताब पढ़ सकते हैं इतना इंट्रेस्टिंग है अगर आपका पूरा समय उसी में है अपने एक आडिंग बिक्ति अपनी शंता के अमसार जो है टाइम टेबल बनाता है और पढ़ता है लेकिन पूरा टाइम दिया जाए तो दो दिन से जाता नहीं ल प्रियास किया गया है तो यह भूगोल जो है आप NCRTT जो है बुक यहां पर देखें शिक्स टूर लेकर के टॉयम पता इस इस बुक को पढ़ने के बाद आप बड़ी-बड़ी किताबों के एक भी कांसेप्ट को समझ पाएं कि क्योंकि बहुत बड़ी किताबों में क्या है उसमें उदाहर देखर के चीजों के कई किसिष्टिनी देखर के जू संझाने का प्रियास किया गया है और उन सारी चीजों चाहिए बिंट सो चाहिए चक्रवात हो इस तरीकी से बन हो यह जो भी टापिक आपके इंडिया के जो है परस्पेक्टिव है, व्ल्ट के कर दियार खुलर की जो भूल है जो की व्याफक संदर्भों में लिखी गई है और मुखी परिक्षा के जो है पॉइंट आफ व्यू से इस बूफ को आपको लिएना है क्योंकि जोग्राफिय एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपके एक्जाम में 25 से लेकर 25 तक का वारियेशन इसम से एक क्वेश्चन आपके निबंद में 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 पूछा जाएगा और में में जीएस का एक पेपर तो कमों बेस जोग्राफिय पर आधालित ही है तो इस तरीके से यह जो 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 टापिक है वह बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए तो एंसे आटी की छे से आपको जो है मैप की तैयारी विभिन जो कंटीडेंट है वहां पे महाद्यूपो में देशों की जो आवस्थिती उन देशों के पास में महत्त्पूर्ण, सागर, जील, नदियों के बारे पर जानकारी मिलते है तो एटलस जो है आपके पास होना बहुत इंपॉर्टेंट ह और इसके साथ में जो चौती जो घटना चक्र हमने बताया था वो आपको यहां पर भी रखना होगा और उसी तरीके से आपको यहां भी उसकी तयारी करनी होगी तो इस तरीके से जो है आपने राजब्यवस्था, अर्थव्यवस्था और भूगोल को जो है इस रूप में जो देखा, अभी मैं आजने विश्यों को यहां पर सामीर करता हूँ, अगला है जो है इतिहास, इतिहास में NCRT को फिर रिग्मेंट किया जा सकता है, पर तुम मैंने जो देखा उसमें NCRT में, कि वहां पर अलग-अलग जो है, क्लासेस के लिए जो बुक्स बनाएंगे, चुकि हिस्ट्री तब्याबक सब्जेक्ट है, कि उसे किसी एक क्लास में, एक बुक्स में जो है, देने पर NCRT जैसे किताबों के लिए जो न्याय नहीं हो पाएगा, तो ऐसे स्थिति में वहां पर इतिहासी कुछ अत्या जो की, आर्टी जैन के द्वारा लिखी गुई है, NCRT साथ, NCRT साथ, यह जो है, RK जैन, के द्वारा, NCRT सार देखेंगे, तो यह लगबाग 200 पेज़ की जो है, और प्राची, मद्यकाली, आधुनिक भारत, और स्वतनत्रता आंदोलन को इसमें कबर करने का प्रियास किया गया है, इस्पेसली, इस्पेसली प्रिलिंस के पॉइंट आप उसे यह होक लिखी देगे है, यह तब आधुनिक भारत के लिए आप, आधुनिक भारत के लिए जो है, या आधुनिक इतिहास के लिए आप इस्पेक्ट्रम की बुग जो है पढ़ सकते हैं, इस्पेक्ट्रम अच्छ आधुनिक भारत और आधुनिक इतिहास पढ़ने का क्या इंपोर्टेंस है बेसिकली यह है स्वतंद्रता अंदोरन को जो की बहुत ही महत्पूर्ण जो है भाग है इतिहास का यहां से नाकेवल प्रारमभी परिच्छा में जादे सवाल पूछे जाते हैं बलकि मुखे परिच्छा में यहीं से सवाल आपके पूछे जाते हैं तो इस पॉइंट आद्यू से आपका जो इस्पेक्ट्रम लिखा भी गया है वो बहुत ही व्यापक संदर्भू में लिखा गया है एक अधानाओं को लेकर के लिखा गया है तो आदरी भारत के लिए इस्पेक्ट्रम की बुक आपको पढ़ना जरूरी होगा यहां पर कला और संस्क्रिप्ट आर्ट एंड कल्चर के रूप में अगर देखा जाए तो नितिन सिंहानिया की बुक आपको देख सकते हैं कि यहां पर किताबों की सुची बड़ी भूती जा रहा है इसलिए आपके मन में एक सवाल भी आ रहा होगा कि स्वेंग मैंने खहा कि बहुत जादे किताबें नहीं पढ़ी है और यहां पर खुद मैं उस तरीके से लिख रहा हूँ तो यहां पर आपको यह समझना होगा कि अगर आप प्रिलिम्स की वक्ति जान देने जा रहा है तो इसके लिए आपको यही किताब पर्याप्त है लेकिन यहां किताबी इसलिए बताई जा रहे है कि किताबों पर डेली तो लेक्चर लिए नहीं जा सकता इसलिए बताई जा जा रहा है कि ताकि आप इसके साथ में पढ़ सकते जैसे जो ग्राफी में भी है आप एंसे आटेकर छा से बार और घटा चक पूर पढ़ लेते हैं तो डेपनिली प्रिलिम्स के लिए कोई समस्त जाने लेकिं डियार कुलर यहां मेंस के पॉइंट आप भी उसे लिखा गया ह ताकि आप मुखे परिच्छा को भी उसी तेजी और मजबूती के साथ मात दे सकें जैसा कि आप प्रिलिम्स में चा रहे हैं तो इस पॉइंट आप भी उसे देखा जाए तो कलावर संस्क्रेट के लिए नितिल संगानिया और इसके साथ में आपको अब जो बुख लेना है वो घटना चलगा यह दबी यहां पे अगर भाग के हिसाब से देखा जाएगी प्राचीन आपनी के इस तरीके से तो किताब यह लोग बहुत लिख देते हैं जैसे मने देखा है कि केसी स्रिवास तो लोडाउट बहुत अच्छी किताब है डेपनेटली हिस्ट्री पढ़न लेकिन केसी स्रिवास तो भी बुक काफी स्टेंडर्ड काफी जो स्विक पेजेज हैं और अगर आप उसी को पढ़ना बैठेंगे तो मुझे लगता है कि काफी समय उसमें लग जाएगा इसी तरीके से आप मध्यकाल में आ जाते हैं तो मध्यकाल में आप लईक अहमत सौर अगर आपको कोई चीजिस में नहीं समझ में आता तो जुन किताबों का मैंने नाम प्राचीनकाल मध्यकाल और आधुनिक भारत के लिए अभी बताया उन में से भी कोई किताब आप पढ़ सकते हैं इसी सिवास तो पढ़ सकते हैं लाइक अहमत या सौरफ चौबे दोनों म पढ़ सकते हैं लेकिन मेरे अनुसान आप अगर जीस के लिए जो पढ़ रहे हैं और पीचिस के जो है एक्जाम के लिए या आईस के लिए तो ये किताबे जो ही आपके लिए महात्यकूर होंगी और प्रिलेंस के पॉइंट आप व्यू से एंट एंसे इसार पढ़ना और के घटना चक्व यह दोनों ही किताबे महत्पूर्ण होंगी दो किताबे बीच की जो है मेंस के पॉइंट आप यू से लिखी गई है तो यह बात रही जो है इतिहास को लिए करके अभी चार सब्जेक्ट के बारे में चर्चा हो गई अभी हम जो है विज्ञान के बारे में ब किताब आपको इस संक्रन पढ़ना होगा एंसे आटी सार पर यह महिस बढ़वाल की किताब आप ले लिजिए इसको मैंने देखा भी है पढ़ा भी है और साथ में घटना चक्रा आपका लगा ही रहेगा यह दो ही किताबे इसमें महात्पूर है मिन्स में जो है जै वी जात면 साइन स्थ्क से कोई स्थे पूछी पूशे जाते ख़र विज्ञान के लिए आपको पढ़ना परियावरण, उत्तर परदेश और जन संख्यार यह खिताब में बस्ति है तो परियावरण के लिए जो है आपको रियेजुकेशन नोट देखना है इसी तरीके से उत्तर परदेश के लिए भी रियेजुकेशन नोट देना है यह दब परिक्षा बारी की вी किताब आप यहां पर बें ले सकते हैं परिक्षा बारी की भी किताब ले सकते है और जनसंख्या नगरी करण के लिए जो है रियेजुकेशन के ही नोट का संक्लम स्वेंग्हdam के जो है द्वारा किया गया है और परिच्छा के point of view से इस तरीके से संक्लित किया गया है कि आपकी लगबख सारी जरूरते पूरी हो जाएंगी ये तब इन सभी के लिए आपको पुना घटना चक्र की किताबे रखनी ही रखनी होगी कि इसमें पूर्व के सवालों का संक्लन आपको मिल जाता है तो इस तरीके से आभी हमने जो आज का टापिक निर्धारित किया हुआ था बुक्स पर जो है वो मैंने चर्चा किया इसमें आठ सेक्षंस मैंने देखा भुगोर राज वेवस्था अर्थ वेवस्था इतिहास चार यह हो गए हमारे सोसल के सब्जेक्ट जिसो सोसल के स्रेड़ी में रखा जाता है उसके बाद चार अलग से हमने विज्ञान परयाव इसके साथ में जो है आपको एक समसामाई घठना थैयरी दिन प्रती दिन की घठनाओं त焦ना उमीट यह लगा झालियवस्था इसके लिए जो है मैं आपको यह बताना चाहूंगा इसको मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह द्द पिया लोगों के पर टेस्ट होते हैं अपने इंट्रेस्ट होते हैं पढ़ने के जो है करेंट अफेर्स की बुक को लेकिन हमने देखा कि क्रानिकल की जो बुक है क्रानिकल आप पढ़ सकते हैं क्रानिकल जो है आपके एक्जान की द्रिष्टकूर्ट से लिखी जाती है और उसमें इतने चीजों का विश्लेशन किया जाता है घटनाएं दी जाती है जो आपके परिष्छा के लिहास से परियाप्त होती है आप एक न्यूज सुन लीजिए अब 24 गंटे में ये एक न्यूज की आदत भनाना ही जाहे वो आपके आठ प्रियास करता है तो इस तरीके से आपको ये मैजीन देखना है एक न्यूज देखना है और आख़वार भी देखना है आप वो आख़वार आप पढ़ने की की आदत भी होनी चाहिए क्योंकि आख आप बार जो है आप में creativity पैदा करता है अलग लग चीजों को देख करके सोचने समझने और लिखने की छमता का भी कास करता है अब अदेख करते हैं तो कोई समस्या नहीं होगी इंग्यिस में हैं तो ईंदू यांगरेजी के लिए और हिंदी के लिए पर आपको पॉइंट के अलमा अडिशनल में आपको पढ़ने होगे तो ये आपके कम्प्लीट जो है बुक्स की जो है लिस्ट और सूची है जो आपकी सिविल सर्विसेस के पॉइंट आप यूज बहुती मात्पूर होने वाली है और आप बरतमान समय में जो समय है आपकी करते हैं कि इन किताबों को किस तरीके से पढ़ना है और बरतमाद समय के जो समय है उसको किस तरीके से यूज करना है बेसिकली कि आज का जो ये कोविट टेंटिन के कारण से आपको समय मिला हुआ है आपके पास परियात समय है सिक्षर संस्थान कोचिंग बंध है आपके पास 24 घंटे का समय है सोने खाने के बाद आपको फ़लना ही है तो इसमें आपके लिए जो है सबसे इंपॉर्टन चीज है नमब आत पर ये है कि आप जो है आपकी तैयारी को एक नया जो है दिसा दे सकते हैं उसमें नया पहल सीख सकते हैं और लिखने की छंता का दिकास कर सकते हैं क्योंकि जो आप जाम जामनेशन में जो पेपर पर जो लिखेंगे आपको लिखने के एवस में ही माक्स मिलेंगे क्यों यहां पर आप जैसे आपको उत्तर मेंस का लिखना हो तो मेंस के लिखने के लिए आपको डेटा कैसे उसमें इंट्री करना है समय समय पर वो आप छंता आपनी विकास कर सकते हैं इसी तरीके से आप चार्ट की माध्यम से उसका प्रजेंटेशन कैसे दिखा सकते हैं डाइग्राम के माद्यम से वो सारी चीज़ें दिखाने पे जड़ा इफेक्टिव हो जाता है उत्तर और जिसे मार्स मिलने में आसानी आपको होती है तो इन सभी छहंता का विकास आज के इस्तिथी में करना है जो कि मेंस के पॉइंट आपके उसे सोच रहे हैं दूसरी चीज दूसरी बहतर ध्हुं से हो पाएगी तो आपको ये भी ध्यार में रखना होगा अगली चीज है कि इस दौरान आप जो है चाहें तो अच्छी किताबें जो भी इंट्रेस्टिंग हैं आपके लिए वह आप पर सकते हैं अगली चीज है कि आप अच्छी मूबीज भी देख सकते हैं अब मूबी देखने का यह रही चोपिस घंटा देखना है आप सबता में एक देख सकते हैं इस तरीके आप सेजूर बना सकते हैं चीफिल्में देख सकते हैं ब्यक्ति के जीवनी पर उसके बाराफी पर आधारित पावर्फूर और स्ट्रांग मूबीज देख सकत होता है और उसे आप अपने जिन्दगी में जो है ला करके अपने जिन्दगी को आप चमका सकते हैं और इससे आपके जो है भासा में वाक्यांस और भासा सही का परिमार्जन और परिस्कर्ण होता है आप उसमें सुधार कर सकते हैं बात करने की छंता का विकास कर सकते हैं आपनी कांफिडेंस को उपर कर सकते हैं तो यह जो है आज के समय का इस रूप में जो है आप सब भीयोग कर सकते हैं अगली पाश्वी पॉइंट जो है जो एक्जाम के रूप में परतेच रूप से जुड़ा हुआ है वो यह है कि घात्रा चक्र का जो अध्यन आपको बेस्वूग का ध्याने हर बेस्वूग को अध्याना बस्वडागरें टो किताब है कम से कम तीन बार जरूर पढ़िए दुनिया पर किकाब को पढ़ने से बेथर है कि आप एक ही किताब का या अधिक्टम सब्जिक्त के दो किताब का चार से पांच बारत दें कीजिए और आत्म विश्वास और confidence लाइगे क्योंकि दुनिया में आत्म विश्वास का बहुत बड़ा खेल है आत्म विश्वास से ही जो है अपनी जो है छंता का पूरी तरीके से उप्योग इक्जाम में कर पाएंगे जैसे कोई वेक्ति सर्विस म कर दादान में सह ऊपर रहता है तो उसके पास ये जो है जो आ है नेगी टिव है कि उसके पास समय कम है लेगन जो वैक्ति सर्विस मे कर रहा हो कि 21 गंड़ा में वहां सर्विस वाले हैं और पहूंशने दोट ही जो कर चुकी है तो उसके पास आप विश्वास होता है इसी की सर्विस में पहुंचने वाले लोग पूना सर्विस पाते हैं और जो सर्विस में नहीं पहुंचते हैं वो आप विश्वास की कमी के काम से कई बार योगी होते वे भी नहीं पहुंच पाते हैं लेकिन इस पर्तियो आपको अधिन सामाग्री पर भरोसा करना है, आपको अपने लक्ष पर विश्वास करना है। और ऐसा करके आप उस दिसा में आगे बढ़ेंगे जो एक्जाम को पास करने के लिए चुरूरी है। तो आज के इस lecture में जो है books और strategy पर हम लोगों ने जो चर्चा किया और उम्मीद करता हूँ कि ये टापिक आपको जो समझ में आया होगा आप बरतमान समय में अपने अधिकता वाले समय का सदूपियोग तैयारी के field में करेंगे आपने तैयारी को चंकाएंगे और आने वाले इज्जा में अपने आपको मजबूती से पेस करेंगे तो आज का लेक्चर मस इतना ही पुना अंगले लेक्चर में हम एक नय टापिक के साथ आप लोगों से मुलाकात करेंगे तब तक के लिए नमस्कार